हेलो दोस्तों, welcome back to new video. उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आपके सामने खड़ी हुई है brand new Yamaha FZS version four का न्यू ब्लू कलर ऑप्शन। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम इस बाइक का Detailed Review करने वाले हैं। क्या प्राइस आती है, क्या स्पेसिफिकेशन है, क्या बजट में आप इस बाइक को ख़रीद सकते हैं, सारी चीज़ें आपको मैं डिटेल में बताने वाला हूँ। यानी कि आज की जो वीडियो है दोस्तों आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। दोस्तों अगर आप इस बाइक के बारे में जानना चाहते हैं, इस वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा, डिटेल में आपको मैं सारी चीज़ें बताने वाला हूँ। और एफजेड जो है काफ़ी अच्छी बाइक निकल के आती है इंडियन मार्केट की, लोग दोस्तों इस बाइक को बहुत ज़्यादा जो है पसंद करते हैं। सो चलिए फिर आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं, बात करते हैं ब्रांड न्यू ब्लू वाली अपनी Yamaha FZS version four के बारे में। अगर चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल के आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के नोटिफिकेशन भी आप तक पहुँचते रह सकें। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेंगे इस बाइक के प्राइस के बारे में, आपको ये क्या प्राइस देखने को मिल रही है। अब जाहिर सी बात है, कोई भी चीज़ खरीदने वाले खरीदने की सोच रहे हैं, सबसे पहले अपने बजट के बारे में सोचते हैं कि हमारे पास पैसा कितना है। दोस्तों आपको बता दूं ये एक्स शोरूम प्राइस आती है लगभग one lakh thirty one thousand, एक लाख इकतीस हज़ार रुपये के आसपास की जो है ये आपको एक्स शोरूम प्राइस देखने को मिलेगी। बात कर ले दोस्तों इस बाइक के On Road Price के बारे में, तो पहले आपको मैं क्लियर कर दूं, हर एक स्टेट एंड सिटी में On Road Price में थोड़ा सा डिफरेंस होता है क्योंकि हर एक स्टेट के आरटीओ एंड इंश्योरेंस चार्जेस में फ़र्क होता है। दोस्तों ये बाइक हमारे यहाँ रायपुर छत्तीसगढ़ में On Road Price आ रही है लगभग one lakh fifty six thousand, एक लाख छप्पन हज़ार रुपये के आसपास की है हमारे यहाँ On Road Price देखने को मिलती है। अब आप लोगों के सिटी एंड स्टेट में दोस्तों इसका क्या प्राइस अगर आपको पता हो तो प्लीज़ यार कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए अब आते हैं दोस्तों इस बाइक के Detailed Review में। सबसे पहले इसके फ्रंट में आएंगे, की ऑन करता हूँ। दोस्तों जैसे ही आप फ्रंट में आएंगे देखेंगे यहाँ पे आपको बाइक में सबसे पहले एलईडी जो डीआरएल लाइट है वो आपको इस बाइक में देखने को मिलता है। जी कंपनी ने काफ़ी अच्छी एलईडी जो डीआरएल लाइट है दोस्तों इस बाइक में ऑफर किया है और इसकी एलईडी डीआरएल लाइट का जो लुक एंड डिज़ाइन है वो भी आपको यहाँ पे बहुत अच्छा मिलेगा। दोस्तों मेन लाइट में इस बाइक में आपको फुली एलईडी जो लाइट है दोस्तों आपको इस बाइक में देखने को मिलता है। जी हाँ, कंपनी ने यहाँ पे फुली एलईडी लाइट दोस्तों इस बाइक में ऑफर दिया। इसमें एक लो बीम और एक हाई बीम है। लाइट की इल्यूमिनेशन प्लस जो विजिबिलिटी दोस्तों आपको बहुत अच्छी देखने को मिलेगी। I don't think आपको बाइक में यहाँ पे कोई भी एक्स्ट्रा फॉग लाइट लगाने की नीड पड़ेगी। टर्न सिग्नल लैम्प वो भी आपको यहाँ पे एलईडी मिलते हैं, मैं आपको ऑन कर दिखाता हूँ। कैन सी यहाँ पे आपको टर्न सिग्नल लैम्प भी जो है एलईडी देखने को मिल जाता है। बात कर लें इसके फ्रंट सस्पेंशन के बारे में। फ्रंट में दोस्तों यहाँ पे आपको जो सस्पेंशन है वो आपको टेलीस्कोपिक देखने को मिलेंगे, बट सस्पेंशन की जो क्वालिटी है भाई वो भी आपको यहाँ पे बहुत अच्छा देखने को मिलता है। कंपनी ने काफ़ी अच्छे जो सस्पेंशन है दोस्तों इस बाइक में ऑफर किया हुआ है। टायर साइज में फ्रंट में आपको हंड्रेड एटी सौ अस्सी के आसपास का टायर साइज आपको फ्रंट में मिलेगा। बात करें ब्रेकिंग के बारे में, ब्रेकिंग में दोस्तों स्पेशल फीचर में इस बाइक में आपको सिंगल चैनल एंटी लॉक जो ब्रेकिंग सिस्टम है वो आपको इस बाइक में देखने को मिलता है। जो दोस्तों एबीएस है जो कि सिंगल चैनल एबीएस आपको बाइक में देखने को मिलेगा। अगर बात कर ले प्लेट साइज़ के बारे में तो फ्रंट में दोस्तों इस बाइक में आपको टू एटी टू दो सौ बयासी एम एम के आसपास की जो प्लेट साइज़ है वो आपको बाइक में फ्रंट में देखने को मिल जाती है। अब चलते हैं दोस्तों इस बाइक के इंजन स्पेसिफिकेशन की तरफ। दोस्तों आपको बता दूं इंजन टाइप में इस बाइक में आपको यामा की तरफ से 149 सीसी का air cool four stroke two valve S O S C single cylinder engine आपको बाइक में मिलेगा। बात करें पावर एंड टॉर्क के बारे में दोस्तों मैक्सिमम पावर में 12.4 का पीएस पावर जनरेट करती है, 13.3 के आसपास का जो टॉर्क है वो आपको दोस्तों इस बाइक में देखने को मिल जाता है। यानी कि दोस्तों बाइक में आपको जो पावर एंड जो टॉर्क है भाई वो आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है। प्लस आपको बता दूं इसमें दोस्तों आपको एयर कूलिंग इंजन देखने को मिलता है। ठीक, फ्यूल सिस्टम में इसमें आपको एफआई देखने को मिलता है जिसे फ्यूल इंजेक्टर भी कहते हैं। इसमें दोस्तों आप लोगों को पाँच गियर देखने को मिलेगा। इसमें यामा की जो इंजन है दोस्तों वो बहुत अच्छी चीज़ है। क्योंकि दोस्तों आप लोगों को बता दूं इसमें दोस्तों आप लोगों को जो है ना यामा की टेक्नोलॉजी मिलती है, यामा का इंजन है जो कि मतलब आपको पता है जापानीज ब्रांड है। इंजन की क्वालिटी आपको बाइक में बहुत अच्छी देखने को मिलेगी। प्लस इस बाइक में आपको E twenty B S six norms वाला जो इंजन है वो भी आपको इस बाइक में देखने को मिल जाता है। ठीक, चलिए बात करें इसके माइलेज एंड परफॉर्मेंस के बारे में। दोस्तों ये बाइक मिनिमम आपको माइलेज निकाल कर देती है लगभग फोर्टी चालीस के आसपास का माइलेज ऑफर कर देती है। बाकी डिपेंड करता है आपके राइडिंग स्किल पे। जीरो टू हंड्रेड में इस बाइक को लगभग दोस्तों चौदह सेकंड लग चौदह से पंद्रह सेकंड लगते हैं। इसकी जो टॉप स्पीड है वो आपको लगभग दोस्तों वन एक सौ पंद्रह से एक सौ बीस किलोमीटर पर आवर के आसपास की टॉप स्पीड आपको मिल जाती है। अब आते हैं रियर प्रोफाइल में। टेल लाइट में दोस्तों यहाँ पे आपको एलईडी जो टेल लाइट है वो आपको इस बाइक में देखने को मिलेगी। आप देखेंगे कंपनी ने काफ़ी अच्छी टेल लाइट यहाँ पे ऑफर की हुई है। जो ग्रेबरिल्स क्वालिटी ये भी आपको बाइक में बहुत अच्छी देखने को मिल जाती है। दोस्तों रियर में आपको इसमें वन फोर्टी सिक्सटी के टायर साइज देखने को मिलेंगे। ये बाइक का रियर एग्जॉस्ट है काफ़ी अच्छा मिलता है। रियर में ये ब्रेकिंग आपको प्लेट मिलती है दो सौ तीस दो सौ बीस एम एम की डिस्क प्लेट मिलती है। इसमें आपको बाई ब्रेक के जो कैलिपर है वो भी आपको मिलेंगे। प्लस रियर में आपको बाइक में जो सस्पेंशन है दोस्तों आपको मोनोसॉक सस्पेंशन इस बाइक में मिल जाता है। बात करें सीट के बारे में, सीट में दोस्तों इस बाइक में आपको सिंगल सीट देखने को मिलता है। ये देखिए फोम क्वालिटी आपको बाइक में बहुत अच्छी देखने को मिल रही है। सीट की जो क्वालिटी है वो भी बाइक में आपको बहुत अच्छी मिलेगी। प्लस यहाँ पे जो ग्रेबरिस क्वालिटी है वो भी दोस्तों कंपनी ने काफ़ी अच्छे यहाँ पे ऑफर किया है। प्लस यहाँ पे आपको ई ट्वेंटी की जो बैचिंग है वो भी आपको मिलता है। प्लस ब्लू कोर की बैचिंग आपको मिलेगा। बात करें स्पीडोमीटर के बारे में, सबसे पहले आप की देखें इस टाइप का की आपको बाइक में मिलेगा। दोस्तों स्पीडोमीटर में इस बाइक में आपको ना फुली डिजिटल मीटर आपको इसमें देखने को मिलता है, जिसमें आपको जो फीचर है दोस्तों आपको काफ़ी सारे फीचर देखने को मिलेंगे। जैसे यहाँ पे क्लॉक है, ये इसका टेकोमीटर है जिसे आरपीएम मीटर कहते हैं। ठीक है, स्पीडोमीटर है, यहाँ पे फ्यूल इंडिकेटर मिलता है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे कुछ और फीचर मिलेंगे like trip one, trip B, average, mileage, plus में आपको जो ट्रैक्शन कंट्रोल सिस्टम है वो भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। स्विचेस में fast switch, low beam, high beam, turn signal left, यहाँ पे हॉर्न, इंजन किल स्विच प्लस एक सेल्फ स्विच मिल जाता है।
ठीक, बात कर ले इसके डायमेंशन एंड कैपेसिटी के बारे में। दोस्तों इस बाइक की जो ओवरऑल लेंथ है वो हमें देखने को मिलती है लगभग 2000 mm की। बाइक की जो ओवरऑल वीथ है वो हमें मिलती है लगभग 780 mm की। सीट हाइट है 790 mm का, व्हील बेस 1330 mm के आसपास का देखने को मिल जाता है। सो ये तो दोस्तों brand new Yamaha FZS version 4 का detail specification review. I hope आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लव you all, जय हिंद, वंदे मातरम।